प्यारी साथ संगत जी, प्यार से कहना धन्नक साथ संगत जी ये बावा जी के अशीरवादों का ही नतीज़ा है जो यहाँ आप सब अनेकों स्थानों से पहुँचे हैं और पुरातन महापुशों के जीवन से प्रेजना ले रहे हैं साथ संगत जी, अभी आपने भाई सब संतोक सिंग जी के भी बारे में सुना जब शेहनशाजी ने उनको बुलाया और कहा अब आप सरोवर पे रहेंगे वो उसी वक्त अपने घर गए और परिवार वालों को कहने लग पड़े कि अब हमने सरोवर पे रहना हैं समान तैयार कर लो किसी ने परिवार में से कहा उधर तो बिल्कुल घना जंगल है, सांप भी बहुत हैं और हर बार बरसाथ के दिनों में उधर बाड़ भी आती है अब शेहनशाई से दुबारा बात करके पूछो तो आगे से उन्हेंने का नहीं, यह मेरे गुरू का हुकम है नो इसन बत्स, कोई किंतू प्रंतू नहीं, हम उधर ही जाके रहेंगे साथ संगजी बाबाजी एक माँ का उधारन देते थे कि एक माँ कहीं भी रहे या उसका बच्चा जितना बड़ा हो जाए कहीं भी दुनिया के कोने में चला जाए वह एक माँ ही रहती है इसी प्रकार संथ का जीवन होता है वो दुनिया के किसी भी कोने में रहे भक्ती भाब, बिनम्र भाब, प्रीत प्यार से अपनी भक्ती में रहता है और औरों को भी रास्ता दिखाता है साथ संगर जी, escapists can never be devotees साथू संत्वकीर नहीं बनते नहीं कोई पहाडों पे या जंगलों में जाके भक्त अपनी अराधना करता है इस समाज में रहते हुए ही वै अपनी भक्ती निबहाता है जैसे उसको अदेश आता है साथ संगर जी, एक caterpillar चोटा सा कीड़ा होता है उसे हमने एक खूबसूरत तिकली में बदलते देखा है एक वो चोटा सा कीड़ा इतनी खूबसूरत उची ओडने वाली तिकली में बदल जाता है क्योंकि उसको अपने बनाने वाले पे पूरा विश्वाश है वो ना तो अपने शरीर के साथ जुड़ा होता है ना किसी बदलाव से डरता है और ना ही आने वाले कल से इसी प्रकार हमारा भी जीवन बन जाए जैसे नंकार की रजा हो उसमें हम रह पाएं और भक्ति कर पाएं बेकल जी की वो लाइने कर काम मेरा मैं तेरा करूँगा तुझे धेर माया के अरपन करूँगा ये भक्ति नहीं है साथ संगजी भक्ति तो वही है इश्क हकीकी में एक ही असूल है तू कबूल तो तेरा किया सब कुछ कबूल है हमारे अंदर ऐसी भक्ति भर जाए और इसकी रजा में हमें बहना आ जाए क्योंकि बहने के लिए हमें अपना एफ़र्ट मी करना पड़ता तो नंकार से यही अर्दास है कि जैसे नंकार जाता है वैसे हमारा जीवन जैसे वावजी ने चाहाँ वैसा हमारा जीवन बन पाए साथ संदची धन्नकार